दोस्तों, इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का mobile banking app IPPB mobile banking में कैसे लॉगिन करना है उसका कंप्लीट और पूरी प्रोसेस इस वीडियो पे मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। चाहे आपका इनवैलिड डिटेल्स का प्रॉब्लम हो, चाहे आपका कस्टमर आईडी रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो, उसका कोई दिक्कत आपको नहीं आएगा। आपको registration करके login करने का पूरी प्रोसेस दिखाऊंगा। तो चलिए दोस्तों, बिना इधर के video को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, उसके लिए आपको प्ले स्टोर में जाके ippb mobile banking application को इंस्टॉल करके ओपन करना है। अगर आपने पहले से इंस्टॉल करके रखा है तो डायरेक्ट आपको ओपन करना है, ओपन करके कस्टमर आईडी वगैरह डालना है। ओके, तो मैं यहाँ पे ippb mobile banking application को ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद दोस्तों देखिए आपके सामने जो इंटरफेस आएगा तो यहाँ पे आपको अलाउ में क्लिक करना है। अलाउ में क्लिक करने के बाद अभी आपका डिवाइस लोकेशन एक्सेस के लिए आपको व्हाइल यूजिंग द ऐप में क्लिक करना है। व्हाइल यूजिंग द ऐप में क्लिक करने के बाद यहाँ पे अभी आपको लॉगिन नाउ का ऑप्शन दिखने को मिलेगा। उससे पहले आपको ऊपर आपका जो लोकेशन है, मोबाइल का जो लोकेशन है, लोकेशन को आपको ऑन करना होगा। ओके, तो लोकेशन को आपको यहाँ पे इनेबल कर दीजिए। ओके, तो इस तरह से लोकेशन इनेबल करने के बाद में अभी आपको यहाँ पे जो लॉगिन नाउ का ऑप्शन दिखने को मिल रहा है, लॉगिन नाउ पे आपको क्लिक करना है। लॉगिन नाउ पे क्लिक करने के बाद अभी आपको फिर से अलाउ करना है। यहाँ पे अलाउ करते ही अभी देखिए फिर से आपको अलाउ करना होगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको बताया जा रहा है कि दोस्तों आपका ippb अकाउंट के साथ जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस मोबाइल नंबर वाला सिम को आपको यहाँ पे नीचे सेलेक्ट करना होगा। यानी दोस्तों आपका ippb अकाउंट के साथ रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर को आपका इस मोबाइल पे आपको लगाना होगा। लगाने के बाद में ही दोस्तों उस सिम को आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा, अदरवाइज आप लॉगिन कर नहीं पाएंगे। इसलिए आपको उस आपका ippb रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर को नीचे सेलेक्ट करना है, सिम को सेलेक्ट करना है। यहाँ पे एक ही सिम शो हो रहा है क्योंकि मैंने एक ही सिम लगाया है तो एक ही सिम शो हो रहा है। अगर आपने दो सिम लगाया तो आपका दोनों सिम शो होगा। कौन सा ippb के साथ रजिस्टर्ड है उसको आपको सेलेक्ट करना होगा। सेलेक्ट करने के बाद आपको नीचे ये जो बॉक्स है इस बॉक्स में आपको टिक करना है। टिक करके आपको नीचे स्टार्ट एसएमएस वेरिफिकेशन में क्लिक करना है। स्टार्ट एसएमएस वेरिफिकेशन में क्लिक करते ही अभी आपको फिर से अलाउ में क्लिक करना है। अलाउ में क्लिक करते ही दोस्तों आपके मोबाइल नंबर पर एसएमएस आके आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई हो जाएगा। और मोबाइल नंबर वेरीफाई होते ही दोस्तों आपको यहाँ पे दिखने को मिलेगा कि आपका ippb डिटेल्स, यानी आपको यहाँ पे रजिस्टर करने के लिए आपका ippb अकाउंट का डिटेल्स डालना होगा। यानी आपका सबसे पहले देखिए अकाउंट नंबर जो आपका ippb अकाउंट ओपन करते हुए आपको मिला था वो अकाउंट नंबर डालना है। उसके बाद आपका ippb अकाउंट ओपन करते वक्त जब आपको कस्टमर आईडी दिया जाता है वो कस्टमर आईडी नंबर आपको यहाँ पे डालना है। यहाँ पे दोस्तों बहुत सारे लोग अपना कस्टमर आईडी भूल जाते हैं या बहुत सारे लोगों के पास कस्टमर आईडी नहीं रहता है या ippb अकाउंट ओपन करते वक्त उनको कस्टमर आईडी दिया नहीं जाता है। ऐसे में दोस्तों आपको क्या करना है दोस्तों, चिंता करना नहीं है। आप एक कॉल के जरिए ही आपका ippb अकाउंट का कस्टमर आईडी और अकाउंट नंबर को आप पता कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। ओके, तो उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है दोस्तों, आपको यहाँ पे जो नंबर आपको देखने को मिल रहा है इस नंबर पे आपका ippb अकाउंट के साथ जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस नंबर से आपको इस नंबर पे कॉल लगाना है। कॉल लगा के आपको बताना होगा कि आपका ippb अकाउंट का कस्टमर आईडी या अकाउंट नंबर आपने भूल गए हैं तो आपको कस्टमर आईडी या अकाउंट नंबर आपको चाहिए। इस तरह से आपको बोलना है तो आपको बता दिया जाएगा, तो आपको नोट करके रख लेना है उसी वक्त। ओके, तो इस तरह से आपका अकाउंट नंबर वगैरह डिटेल्स पता करके आपको यहाँ पे अकाउंट नंबर और कस्टमर आईडी डाल दीजिए। उसके बाद में आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ के जगह पे साइड में जो कैलेंडर है कैलेंडर में आपको क्लिक करना है। कैलेंडर में क्लिक करके आपका आधार कार्ड में जो डेट ऑफ बर्थ है वो आपको डालना है। उसके लिए आपको यहाँ पे ईयर में क्लिक करना है। ईयर के ऊपर क्लिक करके सबसे पहले आपका डेट ऑफ बर्थ का ईयर को यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा।
डेट ऑफ बर्थ का ईयर को सिलेक्ट करने के बाद में आपको मंथ के ऊपर क्लिक करना है। मंथ के ऊपर क्लिक करके आपका डेट ऑफ बर्थ का जो मंथ है मंथ को सिलेक्ट कर लीजिए। मंथ सेलेक्ट करके डेट सेलेक्ट करते ही यहाँ पे आपका डेट ऑफ बर्थ आ जाएगा। उसके बाद में आपका जो मोबाइल नंबर नीचे है वो ऑलरेडी रहेगा यहाँ पे। उसके बाद आपको नीचे रजिस्टर में क्लिक करना है। रजिस्टर में क्लिक करते ही दोस्तों देखिए यहाँ पे अगर आपको यहाँ पे प्लीज़ एंटर वैलिड डिटेल्स का प्रॉब्लम दिखने को मिल रहा है, यानी आपका डिटेल्स आपने सही डालने के बाद में भी अगर आपको यहाँ पे प्लीज़ एंटर वैलिड डिटेल्स का प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है तो आपको चिंता करने की कोई बात नहीं है। सबसे पहले तो आपका कस्टमर आईडी, अकाउंट नंबर और डेट ऑफ बर्थ आपको सही से चेक कर लेना है। अगर आपने सही डाला है फिर भी आपको यहाँ पे वैलिड डिटेल्स का ही प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है तो आपको ippb का स्टोरेज को क्लियर करना होगा, यानी आपका ippb स्टोरेज में ही प्रॉब्लम है। इसलिए आपको आपका मोबाइल का सेटिंग्स में चले जाना है। जाके आपको सेटिंग्स में आपको ऐप मैनेजमेंट या ऐप लिस्ट या ऐप्स दिखने को मिलेगा, तो आपको ऐप्स में क्लिक करना है। तो यहाँ पे ऐप्स है तो ऐप्स में ही क्लिक करता हूँ। सेटिंग्स में ऐप्स में क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पे मैनेज ऐप्स में क्लिक करना होगा। अगर आपका डायरेक्ट मैनेज ऐप्स है तो मैनेज ऐप्स में ही क्लिक कर दीजिए। मैनेज ऐप्स में क्लिक करने के बाद में आपको पूरा ऐप्स यहाँ निकल के आ जाएगा। तो आपको ऊपर सर्च में क्लिक करके ippb सर्च करना है। ippb सर्च करके ippb निकल के ippb को ओपन करना है। ippb ओपन करने के बाद देखिए यहाँ पे जो स्टोरेज है वो स्टोरेज को आपको क्लियर कर देना होगा। अगर डायरेक्ट स्टोरेज क्लियर लिखा है तो आपको क्लियर में क्लिक करके स्टोरेज को क्लियर कर दीजिए। अगर क्लियर नहीं लिखा नहीं है तो आपको स्टोरेज में क्लिक करना होगा। ऊपर जो स्टोरेज है स्टोरेज में क्लिक करने से आपको यहाँ पे नीचे में देखिए, नीचे में अभी आपको देखने को मिलेगा क्लियर डाटा। तो आपको क्लियर डाटा में क्लिक करना है। क्लियर डाटा में क्लिक करके आपको क्लियर ऑल डाटा में क्लिक कर देना है। क्लियर ऑल डाटा में क्लिक करते ही आपका ippb स्टोरेज का जितना भी डाटा था वो क्लियर हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे ओके में क्लिक करते ही अभी देखिए ippb स्टोरेज क्लियर हो चुका है। जब ippb स्टोरेज इस तरह से आपका क्लियर हो जाएगा तो वापस आके आपको फिर से पहले की तरह आपको अलाउ में क्लिक करना है। अलाउ में क्लिक करके फिर से आपको वाइल यूजिंग द ऐप में क्लिक करके फिर से आपको लॉगिन में क्लिक करना है। उसके बाद में फिर से आपको अलाउ में क्लिक करना है। पहले जिस प्रोसेस में किया था बिल्कुल उसी प्रोसेस में आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। उसके बाद में आपको स्टार्ट एसएमएस वेरिफिकेशन में क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे दोस्तों फिर से आपको अलाउ करना है पहले की तरह। अलाउ करने के बाद में अभी जब एसएमएस वेरिफिकेशन हो जाएगा तो आपको यहाँ पे ये पेज फिर से आपको मिल जाएगा। ओके, तो यहाँ पे फिर से आपका account number, customer ID, date of birth सही से डाल दीजिए, सही तरीके से। ओके, सही से डाल दीजिए, सही सही। ओके, डालने के बाद में अभी आपका मोबाइल नंबर तो पहले से हमें सिलेक्टेड रहेगा। ओके, तो मोबाइल नंबर, कस्टमर सबको डालने के बाद में अभी आपको नीचे रजिस्टर में क्लिक करना है। ओके, तो यहाँ पे देखिए अभी रजिस्टर में क्लिक कर देता हूँ। तो रजिस्टर में जब क्लिक करते हैं, रजिस्टर में क्लिक करते देखिए सेट एम पिन का पेज आपके सामने ओपन हो गया। तो अभी आपको लॉगिन के लिए एम पिन सेट करना होगा ippb लॉगिन के लिए। ओके, तो ऊपर में कोई भी चार डिजिट का नंबर आपको डालना है जो कि आपको याद रहे। ओके, तो आपका चार डिजिट का एम पिन सेट करना होगा, चार डिजिट नंबर आपको यहाँ पे डाल देना है और सेम डिजिट नंबर को आपको नीचे री एंटर एम पिन में डालना है, यानी कंफर्म करने के लिए दोबारा डालना होगा। तो इस तरह से डालने के बाद एम पिन आपको नीचे सेट एम पिन में क्लिक करना है। सेट एम पिन में क्लिक कर दीजिए। नीचे सेट एम पिन में क्लिक करते दोस्तों देखिए यहाँ पे आपको दिखने को मिलेगा कि ऐड सिक्योरिटी क्वेश्चन, यानी यहाँ पे जितने भी दोस्तों क्वेश्चन दिया है गया है उस क्वेश्चन का आंसर आपको यहाँ पे रखना होगा। उसके बाद आपको सबमिट में क्लिक करते आपका ippb अकाउंट लॉगिन हो जाएगा। आप चाहे तो यहाँ पे जितने भी सिक्योरिटी क्वेश्चन है ये क्वेश्चन का आंसर दिए बगैर ही आप डायरेक्ट यहाँ से ippb अकाउंट लॉगिन कर सकते हैं। आपको नीचे स्किप एंड प्रोसीड में क्लिक करके आप क्वेश्चन का आंसर ना दिए डायरेक्ट ही आप लॉगिन कर सकते हैं। लेकिन इसमें एक दिक्कत है, अगर आप स्किप एंड प्रोसीड में क्लिक करके डायरेक्ट ippb अकाउंट को लॉगिन करते हैं तो दोस्तों अगर आपने किसी भी कारण से आपने आपका जो एम पिन था भूल गए हैं तो एम पिन दोबारा आप रीसेट करने के लिए, दोबारा बनाने के लिए आपको डायरेक्ट बना नहीं सकते, आपको दोबारा registration करना होगा, उसके बाद आपको एम पिन क्रिएट करना होगा। अगर आपने सिक्योरिटी क्वेश्चन का आंसर डाल के सबमिट करके उसके बाद अगर लॉगिन करते हैं तो आपका एम पिन भूल जाने पर भी आप एम पिन को आसानी से बना सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे दोस्तों मैं स्किप एंड प्रोसीड नहीं करूँगा। स्किप एंड प्रोसीड करने से आप डायरेक्ट लॉगिन हो जाएंगे, फिर भी यहाँ पे मैं नहीं करूँगा। सबसे पहले सिक्योरिटी क्वेश्चन का आंसर डाल देता हूँ। तो चाहे तो आप सिक्योरिटी क्वेश्चन को बदल भी सकते हैं, ऊपर में क्लिक करके आप अगर सिक्योरिटी क्वेश्चन को बदलना चाहते हैं तो आप बदल भी सकते हैं। तो मैं यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन में डेट ऑफ बर्थ का प्लेस का नाम पूछा गया है, तो मैं डेट ऑफ बर्थ का प्लेस का नाम यहाँ पे डाल देता हूँ, कहाँ पे जन्म हुआ था वो प्लेस का नाम डाल देता हूँ। उसके बाद में देखिए यहाँ पे दोस्तों बाकी जो क्वेश्चन था आपको यहाँ पूछा गया कि आपने कौन सा स्कूल में फर्स्ट अटेंड किया था, वो स्कूल का नाम मैंने डाल दिया। उसके बाद में आपका फेवरेट फ्रेंड का था वो फ्रेंड का नाम भी डाल दिया, फेवरेट टीचर का था वो टीचर का नाम भी डाल दिया। इस तरह से सिक्योरिटी क्वेश्चन का आंसर डालने के बाद में आपको क्या करना है, इसको आपको स्क्रीनशॉट करके रख लेना है ताकि आपको भूल ना जाए। ओके, तो सिक्योरिटी क्वेश्चन इस तरह से डालने के बाद में अभी आपको दोस्तों नीचे में आपको सबमिट में क्लिक कर देना होगा। तो यहाँ पे देखिए मैं सबमिट में क्लिक करता हूँ। सबमिट में क्लिक करते ही दोस्तों देखिए अभी आपका ippb registered mobile number पर ओटीपी आ जाएगा और ओटीपी जब आ जाएगा तो ओटीपी को आपको यहाँ पे ऑटोमेटिक फेच कर लेगा। ओटीपी आपको डालना नहीं है, ओटीपी यहाँ पे ऑटोमेटिक जब फेच कर लेगा तो ओटीपी फेच करते ही देखिए यहाँ पे देखने को मिलेगा कि registration successful, enjoy banking with us. Okay, यानी आपका ippb अकाउंट में registration सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है। अभी आप आसानी से लॉगिन कर सकते हैं। ओके, तो लॉगिन करने के लिए अभी आपको लॉगिन में क्लिक करना है। लॉगिन में क्लिक करने के बाद में देखिए आपके सामने ये पेज निकल के आ जाएगा और यहाँ पे आपने जो एम पिन बनाया था registration करते वक्त वो एम पिन को अभी आपको डालना है। एम पिन डालते ही देखिए आपका ippb अकाउंट इस तरह से आपका ippb अकाउंट का डिटेल्स यहाँ लॉगिन हो जाएगा। और यहाँ से ऊपर में आप आपका ippb अकाउंट का जो पैसा है वो भी आप चेक कर सकते हैं, या तो रिचार्ज वगैरह बिल वगैरह ये भी यहाँ पे कर सकते हैं, पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं। ओके, अब चाहे तो ऊपर थ्री डॉट में क्लिक करके आपका ippb अकाउंट का प्रोफाइल को भी आप चेक कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे माई प्रोफाइल में क्लिक करता हूँ। माई प्रोफाइल में क्लिक करके आपका ippb अकाउंट का जो प्रोफाइल है, प्रोफाइल डिटेल्स को भी आप जान सकते हैं या तो देख सकते हैं। ओके, तो इस तरह से दोस्तों आपका ippb mobile banking app में आपको लॉगिन करना है या registration करना है, उसके बाद आपको ओपन करना होगा।